मैं वो कह रहा था कि मतलब मान लीजिए फॉर डिस्कशन सेक भाई बीजेपी हम कह रहे हैं एब्सोल्यूट मेजोरिटी नहीं आती तो कितनी सीटें कम हो रही है पिछली बार से?
जी।
25-30 सीटें तो कम ही होगी।
देखिए ऐसा लगता नहीं अगर वो हो भी रही है तो फिर वो गेन भी हो रही है ना। उत्तर प्रदेश आपको श्योर दस सीट ऐड करके दे रहा है वो बासठ पे था इस बार वो सत्तर बहत्तर पे आ रहा है। आपको बंगाल से तीन चार सीट आपको उड़ीसा से तीन चार सीट आपको एनडीए की अगर सीट है तो आंध्रा से सीट बढ़ रही है
ये अभी मैं पढ़ देता हूँ ना, ये देखिए
शांतनु 400 पहुँचा देंगे।
हाँ। नहीं मैं तो तीन चार तीन चार बता रहा हूँ तो इसलिए गेन भी तो हो रहा है।
गिनती करा रहे हैं 400 पहुँचा देंगे 370
अगर आपकी मान लिया आपके राजस्थान से दो सीट कम हुई बिहार से दो सीट कम तो गेन भी हो रही है इसलिए मैं कह रहा हूँ स्टेटस को रहेगा बिल्कुल। जो पिछली सीट थी वो हूबहू वापस आने वाली है।
ये मेरे पास आज वाली लिस्ट है ना, देखिए बीजेपी की जो आज ही उनचास में से पच्चीस थी, यूपी वाली बता रहा हूँ आपको, आप तो यूपी यूपी घूमते हो ना पूरा।
जी जी जी।
मोहन
चौदह बटा चौदह आई थी पिछली बार तो आज ही वाली आज वाली चौदह से।
आज मोहनलालगंज मोहनलालगंज, लखनऊ, अमेठी, जालौन, झांसी, हमीरपुर, बांदा, फतेहपुर, कौशाम्बी, बाराबंकी, फैजाबाद, कैसरगंज, गोंडा, एक नहीं थी इसमें, रायबरेली नहीं थी बस।
देखिए हाँ देखिए इसमें तो कोई कंपटीशन वाली सीट भी नहीं दिख रही मुझे। इसमें एक सीट पे कंपटीशन भी नहीं है। वो तो समा समाजवादी भी नहीं कहेगी इसमें कंपटीशन
और नाम
अमेठी में भी नहीं कंपटीशन है,
अमेठी में कहाँ बचा है कंपटीशन रायबरेली आज हाँ।
और रायबरेली?
शांतनु बड़े शांतनु बड़े शार्प हैं, नाम पढ़ के बता देते हैं कि
नहीं नहीं इसमें ये बीजेपी की है ना।
नहीं बिल्कुल हाँ बिल्कुल उत्तर प्रदेश की सीटों में तो पता ही सर।
कंपटीशन है या नहीं है।
उत्तर प्रदेश इसमें तो कंपटीशन ही नहीं है किसी में।
सर रायबरेली बता दीजिए, rahul gandhi का बता दीजिए बस।
अब जेब में तो पर्ची है नहीं कि मैं निकाल के बता दूँ कि मुख्यमंत्री कौन बन रहा है।
सर पता तो है आपको, पता तो है आपको।
जैसे मुख्यमंत्री बनते हैं ना, पर्ची निकाला बना दिया मुख्यमंत्री, तो वैसे मैं जीता और हारा तो नहीं सकता।
हाँ, एक सेंस सर, एक सेंस रायबरेली का।
लेकिन मुझे लगता है, लेकिन मुझे लगता है कि रायबरेली में अच्छा मुकाबला है।
हम्म।
और कांग्रेस को अगर आप ऐतिहासिक दृष्टिकोण से देखें कितने चुनाव कांग्रेस ने जीत वहाँ हासिल की है, उस नज़रिए से मैं जाऊँ तो मुझे लगता है रायबरेली कांग्रेस जीतने की स्थिति में बनी हुई है।
अमेठी में फाइट है सर, फाइट है,
अमेठी में फाइट है। अब फाइट का मतलब क्या, एक लाख के अंतर को आप फाइट कहेंगे तो फाइट है। अगर आप कहेंगे कि नहीं फाइट का मतलब सिर्फ पाँच दस हज़ार पंद्रह बीस हज़ार को हम फाइट कहते हैं, तब हाँ, तो मुझे लगता है फाइट की गुंजाइश बनी हुई है, फाइट की गुंजाइश बनी हुई है।
पचास हजार को फाइट कहते हैं। ओके, बट एज BJP.
निश्चित रूप से मुझे लगता है बीजेपी को है।
नहीं तभी rahul gandhi के असेसमेंट के बाद ही भाग के गए वहाँ से उनको सब पता था ना। उन्होंने सर जैसे किसी लोग को एंगेज किया था तभी पता लगा तभी भाग के बगल में गए ना तो ऐसे नहीं जाते ना तो हमने अमेठी पे।
सर आप पार्टियों के लिए तो नहीं सर्वे करते ना?
नहीं अब अब हाँ, इन्होंने कहा जैसे हमारे जैसे लोग, नहीं नहीं नहीं, हमारे से तो बहुत समझदार, बहुत बड़े बड़े लोग हैं, बहुत समझदार लोग हैं।
हमने कहा जैसे जैसे मतलब इतना ही समझदार इतने ही अकलमंद कोई व्यक्ति को लेकर।
क्योंकि अगर मैं समझदार होता, मैं पार्टियों के साथ काम करता रहता, तो बड़ी बड़ी गाड़ियों में घूमता, समझदार होता, तो मैं समझदार नहीं हूँ।
आप, आप, आप पार्टी के लिए नहीं करते सर्वे?
नहीं, इस पार्टी के लिए नहीं करते सर्वे।
ओके, मतलब Amethi smriti irani edge and Raebareli rahul gandhi edge, आप सहमत हैं?
मैं इससे सहमत नहीं हूँ क्योंकि पिछली बार भी दिनेश प्रताप सिंह ने 17 परसेंट का जंप उनको मिला था और माइनस एट परसेंट मिसेस गांधी नीचे आई थी।
हम्म।
अब वहाँ का हालात पूरे बदल चुके हैं। अब जितने भी लोग हैं आसपास की कॉन्स्टिट्यूएंसी में या तो बीजेपी से प्रभावित हैं या समाजवादी पार्टी छोड़कर बीजेपी के अंदर आ आ चुके हैं।
ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। उनके दो विधायक बागी हैं मनोज पांडे इधर आ चुके हैं क्रॉस वोटिंग राज्यसभा में कर चुके हैं आदित्य सिंह इधर आ चुकी हैं वो अमेठी
अब जी तो वो जो लोकल
बीजेपी का अपना बड़ा झगड़ा है सर,
रायबरेली रीजन के।
जो हाँ मैं मानता हूँ झगड़ा है वहाँ पर, लेकिन लेकिन सबको ये करके दिखाना है ना।
लेकिन वहां पे।
अब तो बीजेपी में भी लोगों को करके दिखाना है भाई, उनकी नौकरी का भी सवाल है। आने वाले टाइम में विधानसभा में उनको टिकट ना मिले मिले उसके लिए उनको दिखाना पड़ेगा ना कि इस सीट से मैंने इतने वोट डला है, यहाँ से इतने डला है, यहाँ से इतने डला है।
हम्म।
तो मुझे लगता है कि रायबरेली में भी अमेठी की तरह बहुत कड़ा मुकाबला मिलेगा।
अब मैं सर एक चीज मैं आपसे जानना चाहता हूं, इस चुनाव के अंदर जितना ये मुस्लिम अपीजमेंट वाला मामला, मेरे को लगता है सेकंड फेज से या थर्ड फेज से प्राइम मिनिस्टर, सेकंड फेज से प्राइम मिनिस्टर ने उठाना शुरू कर दिया था, मंगलसूत्र वाली बात आई, सब आई थी, और उसके बाद से लगातार ये उन्होंने सेंट्रल थीम इसको रखा हुआ है।
सेकंड फ़ेज़ से सेकंड फ़ेज़ से शुरू हो गया था।
आज क्या उन्होंने बताया, और आज वाला मामला एक्चुअली मतलब मुझे तो ये, मैं दीपक जी से बात कर रहा था, मैंने कहा ये बात पांचवें चरण के बाद बीजेपी को मिली, मतलब ये तो अगर पहले मिल जाती तो इसका बहुत बहुत असर, वो इसका यूज कर सकते थे। है क्या, प्रधानमंत्री ने आज अपनी रैली में कहा कि मैंने कांग्रेस के शहजादे का आज से 10-12 साल पुराना एक वीडियो देखा, और उस वीडियो में वो क्या कह रहे हैं, वर्बेटिम है, मुझे लगता है 2012 यूपी इलेक्शन का वीडियो है, और वीडियो है पूरा, उसमें rahul gandhi बोल रहे हैं, दिख रहा है आपको, और उसमें वो कह रहे हैं, मैं आपके लिए पढ़ के दे बता रहा हूं जो rahul gandhi ने बोला। आरक्षण की बात हमने उठाई, मुलायम सिंह जी 3 बार मुख्यमंत्री बने, एक बार भी आरक्षण पर नहीं बोला। प्रेस वालों ने पूछा भैया आरक्षण के बारे में क्या सोचते हो, सन्नाटा छा गया। कांग्रेस पार्टी करती है, मनमोहन सिंह जी खड़े होते हैं, कहते हैं भैया करना है, हम देंगे, मुसलमान भाइयों को आरक्षण देंगे, शामिल करेंगे इनको। मुलायम सिंह जी खड़े होते हैं, कहते हैं अगर मैं होता तो ज्यादा करता। सर उसमें rahul gandhi कह रहे हैं कि हम आए तो मुसलमानों को आरक्षण देंगे। ये इस, मैं कहता हूं ये रेलेवेंट हो चाहे ना हो, लेकिन जो बीजेपी की थीम है उसके लिए तो बहुत बड़ा हथियार है।
नहीं, मैं मैं बताता हूँ। देखिए देखिए मैं मेरी कई लोगों से बात भी कि ये क्यों आया। जब अमित शाह का फेक वीडियो डाला गया, देखिए झूठ होता है, कितना भी उसका एक्सप्लेनेशन दे दो, झूठ जाता है सौ लोगों तक, एक्सप्लेनेशन जाता है पचास लोगों तक। जब झूठा वीडियो डाला कि हम एस सी का रिजर्वेशन हटा लेंगे, तो भाजपा ने मंचों से कहा, तो उन्होंने इसके काउंटर में इसको बहुत जोर से शुरू करा कि भाई आरक्षण हम नहीं हटाएंगे, आप जो एस सी एस टी का जो फिफ्टी परसेंट का ब्लॉक है उसमें से मुसलमान को, और आपने करा भी, आपने कर्नाटका में, कांग्रेस ने कर्नाटका में, संयुक्त आंध्र प्रदेश में, अभी तेलंगाना में उसको ट्राई करा भी है कि पाँच परसेंट कैसे ओबीसी से निकाल के मुसलमान को दिया जाए। उस बात को अलग अलग तरह से, जिससे लोगों में चिपके वो बात जाके प्रधानमंत्री ने कहा है और, और नेताओं ने भी कहा है।